नमस्कार दोस्तों, सुबह का समय सभी को गुड मॉर्निंग दोस्तों, और बड़ी खुशखबरी के साथ आपके सामने मैं हाजिर हुआ हूं। सितंबर के अंदर, ये सितंबर का महीना बेरोजगार साथी जो शिक्षक भर्तियों की तैयारियां कर रहे हैं उनके लिए नई शिक्षक भर्तियां लेकर आने वाला है दोस्तों। तो सुबह सुबह इस वीडियो को आप अगर देख रहे हैं तो देखिए कौन कौन सी नई शिक्षक भर्तियां हैं वो सितंबर के अंदर आने वाली है। अगर आपने न्यूज़पेपर कल का और आज का ध्यान से पढ़ा है तो आपको कुछ वहां से जानकारी भी इसके बारे में मिल गई होगी दोस्तों। तो चलिए इसके बारे में कंप्लीट जानकारी हम लेंगे। एक बार वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो जरूर कर दें दोस्तों। मुख्य रूप से अगर हम राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान के अंदर ये शिक्षक भर्तियां हैं दोस्तों। इनमें से किसी न किसी भर्ती का वर्तमान में आप इंतजार कर रहे हैं दोस्तों। तो एक बार चलिए दोस्तों देखते हैं, आपके सामने एक मैं क्वेश्चन है पहला जो लेकर आया हूं, आपको फटाफट कमेंट करना है इसका उत्तर। वर्तमान में आप किस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों? reet पात्रता या reet मुख्य परीक्षा, संस्कृत विभाग की 3rd grade भर्ती, 1st grade या 2nd grade, आप किस भर्ती की तैयारी में लगे हुए हैं या किस भर्ती के नोटिफिकेशन का आप कर रहे हैं इंतजार? वीडियो देखते हुए सबसे पहले आप इसके बारे में अपना कमेंट है वो जरूर कर दें दोस्तों। फिर हम एक एक भर्ती के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि पिछले दिनों से आपके मैसेज मिल रहे हैं कि सर कौन सी भर्ती है जो इस साल हमें देखने को मिलेगी, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों कमेंट कर दें सभी साथी जो साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अब देखिए हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो भर्ती कौन सी है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं बात करूंगा यहां पर नीचे से 2nd grade भर्ती जो सितंबर में आएगी उसके बारे में सबसे अंत में चर्चा करूंगा। और बड़ी खुशखबरी ये मानकर चलिए कि ये जो भर्ती है जो सितंबर में आने वाली है ये आएगी आपकी 20 से लेकर 25 सितंबर के आसपास, 20 से 25 सितंबर। और लिख कर ले लो, पक्का आएगी, 100% आएगी ये भर्ती। समझ गए आप यहां से। सबसे पहले अगर मैं 2nd grade की बात करता हूं, यहां पे 2nd grade भर्ती आपकी 2023 में इसका नोटिफिकेशन आने की संभावना नहीं लग रही है। यह भर्ती आपको 2024 के अंदर देखने को मिलेगी दोस्तों। पहली भर्ती जिसके बारे में हमने बात की 2nd grade आएगी, लगभग जब भी यह भर्ती आएगी सात से आठ हजार पदों पर यह भर्ती आने वाली है। सात से आठ हजार पद इस भर्ती के अंदर आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों, समझ गए। लेकिन इसका नोटिफिकेशन आपको 2024 के अंदर देखने को मिलने वाला है। वर्तमान में अगर आप बात करते हैं कि सर 2nd grade भर्ती आएगी, तो कोई इसके चांस हमें दिखाई नहीं पड़ रहे हैं कि 2nd grade भर्ती हमें दिखाई देगी, समझ गए। बात करें दूसरे नंबर पे 1st grade भर्ती। 1st grade भर्ती वर्तमान में यह मानकर चलिए कि पूरी की पूरी संभावना है कि यह भर्ती आएगी, लेकिन अभी ऐसा है कि वित्त विभाग से पूरी स्वीकृति इसको नहीं मिली है इस भर्ती को लेकर। दूसरी बात, आरपीएससी बोर्ड से ऐसी कोई जानकारी नहीं आई है कि हम नई भर्ती निकाल रहे हैं, समझे आप। तो ऐसी संभावना यह है कि ये भी आपकी भर्ती है जो 2024 के आसपास आएगी, 2024 शुरुआत या मध्य के आसपास भर्ती देखने को मिलेगी। रही बात पदों की, इस बार 1st grade भर्ती है उसमें 8000 से प्लस पद, सॉरी 8000 नहीं 6000 से अधिक पद आपको देखने को मिलेंगे। कितने? 6000 से अधिक पद है वो इसके अंदर देखने को मिलेंगे। अब 6 से 7 भी जा सकते हैं, 7.5 भी इसके अंदर पद जा सकते हैं दोस्तों। तीसरी भर्ती वो है हमारी sanskrit shiksha vibhag. शायद ऐसा लग रहा है मेरे को कि आप इसकी तैयारी में लगे थे, लेकिन फिर आप क्या हो गए, इससे साइड लाइन हो गए। कारण ये रहा कि ये भर्ती है जो कब से आ रही है, अप्रैल से आ रही है। और हम जब भी इसकी जानकारी देखते हैं कि अप्रैल से ये भर्ती अप्रैल में आएगी, फिर अप्रैल के बाद मई में आने वाली थी, जून में आने वाली थी, जुलाई में आने वाली थी, अगस्त में आने वाली थी, सितंबर चल रहा है, क्या सितंबर में आएगी? यही है ना आपका सवाल। सितंबर में पूरी संभावना, पूरी संभावना, ये नहीं कहता हूं कि आएगी ही, पूरी संभावना है कि 15 से 20 सितंबर के मध्य इसके नोटिफिकेशन की जानकारी आपके पास आ जाएगी या नोटिफिकेशन इसका जारी कर दिया जाएगा। अगर 15 से 20 सितंबर के बीच ये भर्ती नहीं आती है तो फिर 2024 से पहले ये भर्ती आपको देखने को नहीं मिलेगी। दूसरी बात, वित्त विभाग वाली चर्चा हम कर लेते हैं, नियम संशोधनों वाली बात करते हैं। यहां पर नियम संशोधनों की अगर मैं बात करता हूं कि क्या दिक्कत है, नियम संशोधन यह है कि ये पहले भर्ती होती थी सीधी, नो एग्जाम सीधी भर्ती होती थी, लेकिन अब इसके अंदर एग्जाम के थ्रू इस भर्ती को करवाया जा रहा है, जिसमें लेवल प्रथम की अगर हम बात करते हैं तो वित्त विभाग से स्वीकृति मिल चुकी है, वित्त विभाग से स्वीकृति मिल चुकी है दोस्तों। समझ गए आप? लेवल टू की अगर जब हम बात करते हैं तो वर्तमान में जो भर्ती है वो नियम संशोधनों से निकल चुकी है, नियम संशोधनों में नहीं अटकी हुई है। वर्तमान में ये कहां पर है? वित्त विभाग के पास। शायद आपको कहीं से भी सूचना नहीं मिली होगी। वर्तमान में कहां पर है? वित्त विभाग के पास ये भर्ती है। बाकी देखिए, हम 1st grade 2nd grade की हमने बात की, ये दोनों वित्त विभाग के पास नहीं गई है, लेकिन ये भर्ती लेवल प्रथम स्वीकृति ले चुकी है, लेवल द्वितीय है आपकी जो वित्त विभाग के पास है। कहने का मतलब ये भर्ती आपके सामने है और आने वाली है। अब यह है कि सरकार की मंशा क्या है, सरकार अगर इस भर्ती को कराना चाहेगी तो नोटिफिकेशन जल्द आ जाएगा इसका। वित्त विभाग सरकार के अनुसार चलता है, सरकार चाहेगी तो वित्त विभाग जल्दी स्वीकृति दे देगा, वरना टाइम लेगा। एक बार फाइल वापस भेजी जाती है, लेकिन ये कार्य कब होता है हमें भी पता नहीं चलता है, किसी को पता नहीं चलता है कब गई, कब आई, कब स्वीकृति मिली। जिस दिन स्वीकृति मिलती है उस दिन हमें पता चलता है कि आज वित्त विभाग से स्वीकृति इसको मिल गई है दोस्तों। समझ गए? अब देखिए, क्योंकि यह भर्ती है और आप सभी साथी, जो भी साथी इसकी तैयारी में लग रहे हैं, बाकी देखिए 2nd grade 1st grade का सिलेबस आपने पढ़ रखा है, आपको पता है क्या सिलेबस रहता है। इसका जो सिलेबस रहेगा संस्कृत विभाग, पहली बात तो आपके reet पात्रता पास होनी चाहिए, reet प्री जिसको हम बोलते हैं वो पास होनी चाहिए, समझ गए। उसके बाद इसके अंदर अगर हम सिलेबस की बात करते हैं तो सिलेबस के अंदर जो reet मुख्य परीक्षा का सिलेबस है ना, मुख्य परीक्षा का सिलेबस वो का वो सिलेबस रहेगा। बस दिक्कत कहां पर आ गई, वो आ गई आपके जीके में, क्योंकि राजस्थान जीके आपके बहुत अधिक मात्रा में इसमें आएगा और राजस्थान जीके आपको पढ़ना है, वो पढ़ना है 50 जिलों के अनुसार, 50 जिलों के अनुसार सिलेबस वो का वो ही रहेगा, वही चीज इसमें पूछी जाएगी। अब यहां से सेकंड पहला कमेंट तो आपको भर्ती से लेकर था कि आप किस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। दूसरा है sanskrit shiksha vibhag की जो साथी यहां पर तैयारी कर रहे हैं तो उनसे मैं यही चाहता हूं कि वो मेरे को कमेंट करके बता दें कि क्या आप sanskrit shiksha vibhag की भर्ती का तैयारी कर रहे हैं। अगर कर रहे हैं तो कल से ही इसकी क्लासें मैं शुरू कर दूंगा, क्योंकि पूरी संभावना है। और इन तीन भर्तियां, ऊपर वाली reet को छोड़ दो, इन तीन भर्तियों में जो सबसे पहले भर्ती आएगी वो sanskrit shiksha vibhag वाली भर्ती ही आएगी दोस्तों। अगर सितंबर में 1st grade या 2nd grade में से माहौल बनता है, 1st grade का माहौल बन रखा है, अभी की भर्ती आने वाली है, अगर इसका कुछ माहौल बनता है तो उससे पहले आपकी sanskrit shiksha vibhag है ये भर्ती आ जाएगी दोस्तों। समझ गए?
यह हो गई sanskrit shiksha vibhag. पूरी संभावना है कि 15 से 20 सितंबर के मध्य इसका नोटिफिकेशन आएगा 100%, लेकिन वो है कि वित्त विभाग स्वीकृति ही ना दे तो नोटिफिकेशन कहां से आएगा। बोर्ड कौन सा करवाएगा? राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग के द्वारा इस परीक्षा का आयोजन है वो करवाया जाएगा दोस्तों, समझ गए। अब क्यों आएगा नोटिफिकेशन? क्योंकि जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग है जिसके पास सीटी के अंतर्गत जो भर्तियां थी वो भर्तियां आगे चली गई है। उनका एग्जाम है, एग्जाम डेट को अभी वर्तमान में दिया तो नहीं गया, लेकिन जो पहले एग्जाम डेट था, जो जैसे 9 सितंबर को एग्जाम होने वाली थी, ऐसे 4 भर्तियां थी जिनका सितंबर के आसपास एग्जाम था, उन सभी को एग्जाम को अभी रोक दिया गया है और उनकी डेट है वो आगामी आदेश तक अभी तक पता नहीं है कि किस डेट पर होनी है। तो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग है वो वर्तमान में क्या फ्री, उस वजह से दोस्तों, समझ गए। अब देखिए जिस भर्ती की मैं बात कर रहा हूं जो सितंबर में पक्का आएगी, यानी कि हम बात कर रहे हैं reet, पात्रता और मुख्य परीक्षा, इनमें से सबसे पहले मैं बात करता हूं पात्रता की। यह भर्ती कब आएगी? सितंबर में आएगी। किस दिन आएगी इसकी अभी बता देता हूं मैं, 25 सितंबर के बाद, 25 सितंबर के बाद इस भर्ती का नोटिफिकेशन है वो आपको देखने को मिलेगा, 25 से 30। अगर ये पहले होती है तो 20-22 के आसपास आ जाएगा, लेकिन 25 सितंबर के बाद इसका नोटिफिकेशन आपको जरूर देखने को मिलने वाला है। पात्रता, पात्रता के अंदर देखिए कौन भाग ले सकता है, जो बीएड और बीएसटीसी जिन्होंने कर ली है, ये तो लेवल प्रथम से जाएंगे, ये लेवल द्वितीय से जाएंगे। अब देखिए यहां पे जिन्होंने पास कर लिए यानी कंप्लीट इनका हो गया है, वो पात्रता में भाग ले सकते हैं पहला। दूसरा कौन भाग ले सकते हैं? जो बीएड और बीएसटीसी के फाइनल में है, फाइनल ईयर में, फाइनल ईयर के अंदर है वो। अब देखिए फाइनल ईयर मतलब बीएसटीसी अगर 4 साल वाली कर रहे हैं तो चौथे साल में हो, बीएसटीसी सॉरी बीएड, बीएसटीसी नहीं बीएड 4 साल वाली कर रहे हैं तो चौथे साल में हो, या बीएड आप अगर कर रहे हैं 2 साल वाली तो सेकंड ईयर यानी दूसरे साल में हो। बीएसटीसी अगर आप 2 साल वाली है, 2 साल वाली ही करोगे तो उसमें आप दूसरे साल के अंदर हो दोस्तों, वो भी इसमें फॉर्म लगा सकते हैं। और जिन्होंने कर ली है और अभी वर्तमान में उनके पास पात्रता नहीं है, क्योंकि लगभग 13 लाख ने फॉर्म लगाया था, 9 लाख को पात्रता मिली थी, 4 लाख के आसपास बच्चों को पात्रता नहीं मिली थी, तो वो 4 लाख है और 2 से 2.5 लाख नए विद्यार्थी इसमें जुड़ गए हैं दोस्तों, समझ गए। तो कुल मिलाकर ये 6 लाख के आसपास भर्ती है, ये भर्ती आने वाली है। और अगर आप इसकी भी तैयारी कर रहे हैं तो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। कोर्स के बारे में आपको कंप्लीट डिटेल दूंगा, एक एक टॉपिक, एक एक विषय नोट्स ऐप के द्वारा उपलब्ध करवाऊंगा और जो क्लासें हैं वो यूट्यूब के माध्यम से उपलब्ध करवाऊंगा, हर विषय की टॉप क्लास नोट्सों के माध्यम से दोस्तों।
तो सीधी बात, जिस भर्ती को लेकर मैं ये वीडियो लेकर आया था वो भर्ती थी reet पात्रता दोस्तों। अब देखिए, reet पात्रता अगर होती है, इससे ही हमें पता चलता है कि reet पात्रता हुई है, तो उसके बाद ही हमें पता चलेगा मुख्य परीक्षा का। मुख्य परीक्षा, अगर हम मुख्य परीक्षा की बात करते हैं यहाँ पे कि मुख्य परीक्षा कब तक होगी, तो मुख्य परीक्षा है ना आपकी, यह है कि इसका नोटिफिकेशन आने की संभावना है, आचार संहिता लगती है उससे पहले कि सरकार एक बड़ी घोषणा करेगी कि हम तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती है, अध्यापक भर्ती है, उसमें बीस हजार पच्चीस हजार पदों पर भर्ती निकालेंगे। लेकिन यह है कि इसका नोटिफिकेशन इतना समय नहीं है, आज घोषणा हो फिर इसे जाए, इतना समय अब नहीं रहा है, आचार संहिता लगने वाली है। जो साथी ये सोच रहे हैं ना कि एक देश एक चुनाव होंगे, लेकिन उनमें मेरे को ऐसा लग रहा है अभी समय लगेगा क्योंकि कमेटी गठित की गई है। तो राजस्थान में जो आज के अखबार की मैंने खबर पढ़ी है, जो पत्रिका मैंने पढ़ा है, उसमें ऐसा लगा है कि निर्वाचन आयोग के द्वारा टीमें भेजी गई है वहां पर चुनाव करवाने के लिए, मध्य प्रदेश, राजस्थान, यहाँ पर तो चुनाव समय पर यानी दिसंबर के आसपास चुनाव होने, तो इसके वजह से मुख्य परीक्षा में अभी इस साल नोटिफिकेशन आने की संभावना कम है। लेकिन बड़ी भर्ती आएगी 2024 के अंदर, समझ गए आप। 2024 में नोटिफिकेशन आएगा, एग्जाम 2024 एंड या 2025 के आसपास होगा। एक भर्ती की तैयारी करने के लिए आपको कम से कम 15 से 20 महीने लगते हैं दोस्तों। तो जिन साथियों का इस भर्ती में सिलेक्शन नहीं हुआ है वो इस भर्ती की तैयारी में आज से लग सकते हैं, अच्छी तैयारी कर सकते हैं दोस्तों। समझ गए। जो मुख्य हमारा उद्देश्य था सितंबर वाला, सितंबर में कौन सी भर्ती आ रही है, अब साफ शब्दों में सुन ले। सितंबर में दो भर्तियां हैं, एक तो है आपकी पात्रता, कौन सी है पात्रता एग्जाम है एक तो, जो reet का पात्रता है ना वो दोस्तों, समझ गए। और दूसरा है वो, ये तो पक्का आएगा आपका, और दूसरा जो आने वाला है वो है संस्कृत वाला, sanskrit shiksha vibhag वाला। sanskrit shiksha vibhag के अंदर जो 3rd grade भर्ती है ये आपकी पक्का आने वाली है दोस्तों। sanskrit shiksha vibhag 3rd grade भर्ती ये भी आपकी पक्का इस बार देखने को मिलने वाली है दोस्तों, समझ गए। तो ये जो मुख्य भर्तियां हैं इनके बारे में मैंने विस्तृत बता दिया है। अब आपका कोई भी डाउट है तो आप सीधा इंस्टाग्राम पर जाकर मैसेज के द्वारा जानकारी ले सकते हैं, नीचे आपको इंस्टाग्राम लिंक दिया गया है दोस्तों, समझ गए आप यहाँ से। और आप किस भर्ती की कर रहे हैं वर्तमान में तैयारी, एक बार फिर मैं आपके सामने रख देता हूं, आप कमेंट करके मेरे को बता दो कि इनमें से किस भर्ती की आप वर्तमान में तैयारी कर रहे हैं दोस्तों। किसी भी प्रकार का कोई डाउट अपने दिमाग में ना रखें, तैयारी करनी है तो खुले दिल से तैयारी आपको करनी होगी दोस्तों। लेकिन जल्दी से सभी साथी कमेंट करके बता दें कि आप किस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।